एप सभी लोग अच्छे होंगे अच्छे हैं तो आए अगर आप सभी अच्छे हैं तो आई यह करते हैं जैसे कि आज का हमारा टॉपिक है 15 डेली यूज इंगलिस संटेंस अच्छे से बोल सकते हो यह नहीं उस चीज़ को अच्छे से बोलना थीक तो हमारा फ़र्स संटेंस जैसे कि मम्मी आइएं हंग्री गिव में फूट तो इसका हिंदी क्या होगा मम्मी भूख लगिये खाना दे दो सेकेंड है आपका are you going out somewhere पापा आप कहीं बजार जा रहे हैं पापा आप कहीं बजार जा रहे हैं पापा तो यह इसका हिंदी है इसके लिए हिंदी क्या है शे काट दो four sentence is आपका you keep watching TV all day यू keep watching TV all day इसका हिंदी क्या है तुम पूरे दिन टीवी देखते रहते हो तुम पूरे दिन टीवी देखते रहते हो next sentence है आपका the fridge is broken तो इसका हिंदी क्या होगा fridge खराब हो गया है fridge खराब हो गया है I feel like eating something I feel like eating something food something good I feel like eating something good मुझे कुछ अच्छा खाने का मन हो रहा है यह कुछ अच्छा खाने का हो रहा है यह हिंदी है 7th sentence है आपका I am not feeling hungry मतलब इसका हिंदी क्या है मुझे भूख नहीं लग रही है तो यह थे संटेंस आपके 1 to 7 संटेंस आई आई स्टेंस नेक संटेंस को परज़ने करते हैं तो आपका 8 संटेंस है I have got a cold and cuff I have got a cold and cuff इसका हिंदी क्या है मुझे सर्दी जुखाम हो गया है ठीक है 9 थे आपका Keep these documents in the cupboard Keep these documents in the cupboard कांगजात अलमारी में रख दो कांगजात के जगे आप paper भी उसकापरी है डाक्यमेंट भी उसकांगे 10 तै आपका Clean Your Room Clean Your Room का हिंदी क्या होगा अपना कमरा साफ करो 11 तै आपका Keep Your Clothes properly तो हिंदी का कपड़े ठीक से रखो おКак ठीक से रखो और आपका 12 sentence है keep your mouth closed heel eating, keep your mouth closed heel eating ते इसका हिंदी के खाना खाते समय अपना मुह बंद रखो, खाना खाते समय अपना मुह बंद रखो, तो 13 है आपका turn down the TV volume, तो TV की आवास कम करो, ठीक है, next sentence है आपका it's very humid today, तो इसका हिंदी क्या होगा, आज बहुत उमस है, ठीक है, 15 है आपका help yourself, help yourself, तो इसका हिंदी क्या होगा, खुद से ले लो, 16 है आपका don't disturb my sleep, don't disturb my sleep, तो इसका हिंदी क्या है, मेरी नेन खराब मत करो, 17 है आपका speed of the fan, speed of the fan, तो पंखा तेज कर दो, तो यह थे हमारे 10 to 7, 8 to 17 sentence, तो आए संटेंस को आगे continue करते हैं, आपका ज्यादा समय ना लेते हैं, अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं यहां तक, तो प्लेस वीडियो को लाइक, कॉमेंट, शियर जबर कर दीजेगा, start करते हैं, नेक्स संटे आपका पापा ब्रेंग सम्थिंग फोर मी वैन यू कम, पापा आते वक्त मेरे लिए खाना लेकर आना, ठीक है, इसका हिंदी है, और आपका 20 sentence है, ममी कीप सम गूड फूड इन टिफिन टुमारो, तो इसका हिंदी क्या होगा, ममी कल टिफिन में कुछ अच्छा खाने को ल पापा इन दा इवनिंग, विल कंप्लेइन अबाउट यू तो पापा इन दा इवनिंग, तो इसका हिंदी है, शाम को पापा से तुम्हारी शिकायत करूंगी, ठीक है, 22 है आपका, ममी, I am going to play outside with my friends, ममी, I am going to play outside with my friends, तो हिंदी क्या होगा, ममी, मैं अपने दोस्तों के बाहर खेलने जा रहा हूं, और 23 है आपका, पापा ब्रेंग मी चॉकलेट, तो इसका हिंदी क्या होगा, पापा मेरे लिए चॉकलेट ले आना, 24 है आपका, I will also come with you, तो इसका हिंदी क्या है, मैं भी आपके साथ चलूंगा, 25 है आपका, I don't feel like studying, तो इसका हिंदी क्या है, म I can't find my mobile, I can't find my mobile, तो इसका हिंदी है, मुझे अपना mobile नहीं मिल रहा है, तो यह थे आपके संटेंस, 18 to 26, आए संटेंस, आए स्टेंस, आगे करते हैं, तो आपका 27 है, you will get a new cycle only if you get good number in the exam, ठीक है, एक्जाम में अगर गूड नमबर आते हैं, तो उसको एक सैकिल मिलेगी, त इसको ठीक धंक से कैसे लिखेंगे, पेपर में अच्छे नमबर लाओगे, तभी नहीं साइकिल मिलेगी, 28 है आपका संटेंस, मम्मी, I don't feel like going to school today, मम्मी, I don't feel like going to school today, मम्मी आज स्कूल जाने का मन नहीं है, 29 है आपका पापा, I need some money, पापा, I need some money, I want to buy a new book, I want to buy a new book, ठीके, पापा, मुझे कुछ पैसे चाहिए, नई किताबे खरीदनी है, 30 संटेंस है आपका गाईज, मम्मी, प्लीज आस्क मी, पापा, टू गेट मी अ निव वीडियो गेम, तो इसका हिंदी क्या होगा, मम्मी, पापा से कहो ना, मुझे नया वीडियो गेम दिल दिला दे, मम्मी, पापा से कहो ना, मुझे नया वीडियो गेम दिला दे, यह देली यूज में यूज होने वाले संटेंसेंटेंस हो चीड है, आईए 31 देख लेते हैं, एट्स तू लेट, गेट आओट आओफ दाबैड नाउ इट्स तू लेट, गेट आओट आओफ होगा बहुत देर हो गई है अब सथर से उतरो बहुत देर हो गई है अब सथर से उतरो ठर्टी तो आपका संटेंस है गाई्स गो अन्ज अपन दूर दोर पा दर्वाजा खोला रखो ठीस व्हर आपका पापा लेट 거야 लेट पूआउट टू इट पापा लेट्स अव्ट पूटेच संव मेट संव्रक्तिर टॉडेएअ लेट्सॉर्सूर्स्थ पापा चलो आज कहीं बाहर खाने चलते हैं बाहर खाने चलता थे इसका इंग्वर्स पीय वियू शेल्फ कह गाहिए व्यूर्सT तमीज से रहो तमीज से रहो तो यह थे हमारे 27 to 35 संटेंस आए संटेंस को आगे कंटिन्यू करते हैं उससे पहले प्लीज हमारे चैन को सब्सक्राइब कर दीजी ऐसी न्यू न्यू वीडियो के लिए स्टार्ट करते हैं नेक्स संटेंस ठीक है आपका 36 है पापा वेयर विल गो अनव के शन आन थाइंगे आ सिसकत की विए खुँट्यों एफ्च पापा हम लोग इस बाद शुत्यों में कहां जाएंग ठीक है थीये संटेंस आपका poverty someone has come to meet you, Papa someone has come to meet you, Papa आप से कोई मिलने आया है, 38 एंड डूंट जंप ऑन दा बैड, डूंट जंप ऑन दा बैड, सोफा पर उचलो मत, सोफे पर उचलो मत, ये भी उस कर सकते हैं, सोफा भी बोच सकते हैं, तो इसका हिंदी क्या है, आप हर बार यही कहते हैं, हम कहीं बार घूमने नहीं जाते, आप हर बार यही कहते हैं, हम कहीं बार घूमने नहीं जाते, 41 sentence है आपका, मम्मी, are you angry with me, मम्मी, आप मुझसे नाराज हो क्या, ये इसका हिंदी में sentence है, 42 है आपका, this will not happen from now, now on, this will not happen from now on, तो इसका हिंदी क्या है, आगे से ऐसा नहीं होगा, आगे से ऐसा नहीं होगा, ठीक है, 43 sentence है आपका, मम्मा, I can't sleep, can I sleep with you, मम्मी मुझसे नीन नहीं आ रही है, मैं आपके साथ, या आपके पास सोजाओ, मम्मी मुझसे नीन नहीं आ रही है, मैं आपके पास सोजाओ, तो ये इसका हिंदी है, 44 sentence है आपका, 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 तो जल्दी से जाओ तुम्हारा एक्जाम है तो यह था हमाई 36-46 संटेंस आई यह कुछ थोड़े भात और संटेंस इसको करते हैं चीक है आई करते हैं आगे sentence को continue करके हैं तो आपका 47 sentence है how was the exam how was the exam तो इसका हिंदी है कैसा हुआ exam ठीक है कैसा हुआ exam 48 है आपका ask your father ask your father तो इसका क्या है अपने पापा से पूछो अपने पापा से पूछो 49 sentence है it's so late and you are still sleeping it's so late and you are still sleeping इतनी देर हो गई है और तुम अभी तक सो रहे हो इतनी देर हो गई है और तुम अभी तक सो रहे हो 15 sentence है आपका इट्स holiday today it's holiday today let me sleep today let me sleep today तो इसका हिंदी क्या आज तो छुटी है है आजश तो सोने दो आस तो छुट्ति य twenties हमारी एंग्रिछ चैनल पर नूब कर ने सब्सक्राइब कर लीजे आइकन ब्रेस्ट कर लिए ताके हमारे यह रहते ही यूसफुल वीडियो आपके फोन में आते रहें तो मिलता है इसी वीडियो में इस ऐसी वीडियो के साथ लेक्स वीडियो में